आज़ाम बनाएंगे यह सब बच्छों के फेवरेट कार्टून करेक्टर के उपर केक जो की है यह डॉरेमॉन केक आप देखरों के कितना क्यूट लग रहा है यह देखने में और इस केक को ना बनाना बहुत आसान है आप एक बिगणर भी है तो सारे टिप्स और ट्रिक्स मैं आपके साथ शेयर करोंगी जिससे आप बहुत इस केक को बना लेंगे या फिर ऐसे कुई भी और थीम केक को आप बहुत इजली बना सकते है और घर पर neutral gel कैसे बनानी है वो भी शेयर करूँगी और cream लगाते हुए अगर आपके cream थोड़ी सी dry हो या थोड़ी over whip हो जाए तो उसे कैसे ठीक करना है वो भी सारे hacks शेयर करूँगी इस recipe में आपके साथ तो जरूर देखेगा इसे और recipe पसंदाए तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो आज के इस डॉरे मॉन केक के लिए ना मुझे वैनीला फ्लिवर का केक बनाना था जिसके लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले ये plain वैनीला sponge बनाई और इसे मैंने बिना eggs homemade buttermilk के साथ बनाया था इसकी recipe में already काफी बार शेयर कर चुकी हूँ अपने चैनल पर तो आज मैंने इसका link नीचे description box में mention कर दिया है आप वहाँ से इसकी recipe चेक कर लिजेगा और बिना oven कडाही में ही bake किया था मैंने इसे और cake को पूरा अच्छा से ठंडा करने के बाद अब इसे demol कर लिया है और अब आप देखरों कि cake कितना जादा soft और spongy बना है एकदम cotton जैसा soft बना था ये cake तो आप recipe जरूर चेक करिएगा बहुत ही जादा अच्छा बनता है ये इस तरह से तो इसके बाद अब हम अपनी cake की icing शुरू करेंगे जिसके लिए सबसे पहले से layers में cut कर लिना है तो उपर का ये uneven part निकाल दिया मैंने और आप देखरों कि cake कितना एकदम soft, spongy, जाली दार है अंदर से भी इसके बाद अब cake को तीन layers में cut करेंगे आप चाहो तो direct knife के साथ cut कर सकते हो या फिर अगर आप एक beginner हो तो इस तना से knife से पहले cut लगा लो और फिर thread insert करके इसके साथ भी आप layers को cut कर सकते हो तो बस इस तना से हमारी ये तीनो layers आ गई है इसके बाद अब हम अपने cake की icing करेंगे और आज के इस cake में ना क्योंकि मुझे vanilla flavor ही बनाना था और बच्चों के लिए ये cake बन रहा था तो मेरे पास येलो color की vanilla flavor की cream whip करके रखी हुई थी पहले किसी cake के लिए बनाई थी मैंने तो थोड़ी सी cream मेरे पास बच गई थी तो मैं आज इसी के साथ ही इसकी icing कर रही हूँ ये बच्चों के लिए बन रहा है तो colors उनको अच्छे ही लगते हैं तो सबसे पहले board के उपर cream लगा के cake की पहली layer रखी और इसे moist किया sugar syrup के साथ sugar syrup बनाने के लिए आधा कप पानी में आपको एक चमत चीनी को घुलने तक mix करना है और फिर उसे हमें cake को moist करना है ice के उपर अब मैंने लगाई है cream और आप देख रहे हो कि cream आपको थोड़ी सी dry लग रही होगी तो क्योंकि ये पहले की whip करके रखी हुई cream है इसलिए ये हलकी सी fridge में रखी रखी थोड़ी dry हो गई है तो अगर आपके साथ भी कभी ऐसा होना तो एक छोटा सा hack बता रही हो मैं आपको तो करना क्या है कि एक spray bottle में थोड़ा सा पानी लीजिए और इस तरह से हलका हलका सा cream के उपर spray कर दीजिए और फिर आप इसे smooth करना शुरू करिए आपके cream एकदम पहले जैसी creamy और बहुत easily smooth हो जाएगी तो है ना बहुत ही कमाल का hack तो ऐसे छोटे-छोटे hacks हमने जरूर पता होने चाहिए अगर हम baking करते हैं तो तो बस इसके बाद आप cake की second layer रखनी है और इन सारे strips को हमें repeat करना है अचा इसी तरह से अगर आपकी कभी-कभी cream over whip हो जाए तभी भी आपको यही hack follow करना है बस हलका सा spray करिए पानी को और आपकी cream एकदम perfect लगेगी आपको बहुत easily smooth भी हो जाएगी तो बस cake की third layer रखती है इसे भी moist किया शुगर सिरिप के साथ इसके बाद yellow वाली cream मेरे पास खतम भी हो गई थी और वैसे भी main cream को मुझे white color में रखना है तो अब मैंने white whipped cream ली है और फिर इसके साथ पहले crumb coating की इस cake की इसके बाद आप इस cake को 10-15 मिनट के लिए फ्रिज में रखतेंगे इसके बाद अब इस cake की icing में जो हम चाइनीज खाना वगरा में यूज करते हैं साथ में डाल देंगे दो बड़े चम्मत चीनी और तीन चुथाई कप पानी अच्छा से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें कोई गाठे न रहें आई इसके बाद अब इस mixture को हम low flame के उपर पका लेंगे और इसे अब हम low medium flame के उपर लगाता चलाते हुए पका लेंगे जैसे जैसे ये corn flour पकता जाएगा ना दो-तिन मिनट में ही आप देखोगे कि mixture जो है ये थिक हो जाएगा और एक transparent gel जैसी consistency में आ जाएगा तो बस दो-तिन मिनट तक ही पकाया मैंने इसे और अब आप देखो कि mixture जो है ये थिक हो गया है एक gel जैसी consistency में आ गया है तो ये बन गई है हमारी होम में neutral gel तो बस gas को हम बन कर देंगे बहुत जादा थिक नहीं करना है कि भी ठंडा होने के बाद ये और भी ठिक हो जाएगा इसे अब हम एक bowl में निकाल कर एक side पर रख देंगे ताकि ये जो gel है ये पूरे अच्छा से ठंडी हो जाए इसके बाद अब ये जो cake हमने फ्रिज में रखा था जिसकी crumb coating की थी 15-20 मिनट हो गए थे इसे मैंने निकाल लिया है तो अब हम final cream के साथ अपने इस पूरे cake को एक बार cover करेंगे थोड़ी-थोड़ी सी finishing कर लेंगे finishing के लिए मैं sides पर card use करती हूँ scraper है आपके पास तो वो ले सकते हूँ इसके बाद अब सबसे पहले cake comb के साथ मैं अपने इस cake के side पर pattern बना रहे हूँ अब इसके बाद अब इसके ऊपर की side पर हम बनाएंगे अपना dorymon तो इसके लिए ना सबसे पहले हम क्या करेंगे कि dorymon की जो थोड़ी-थोड़ी सी outlining है ना वो बना लेंगे इससे हमें dorymon बनाना बहुत easy हो जाएगा तो सबसे पहले मैंने ये आंखे बनाई जिसके लिए मैंने एक धकन यूज किया था ये मेरे पास और गयानों की डिब भी रखी थी उसके धकन था उसको अच्छे से wash किया और उसके साथ ये आंखे बनाती और फिर एक nozzle लेकर इसकी ये नाक बनाई और नीचे जो इसका collar वाला portion होता है जो घंटी सी लटकी होती है उसके nozzle के साथ वो भी बनाई center वाला portion पहले मुझे लगा कि ये थोड़ा सा टेड़ा बन गया है तो मैंने इस spatula से थोड़ा इसे cream को smooth किया फिर से और फिर से इसके ओपर ये निशान बनाया इसके बाद अब toothpick के साथ ना मैंने इसके बाकी की outlining बनाई तो पहले ये collar वाला ये जो घंटी वाला portion था इसे पूरा किया और फिर ये cheeks बना दिये इसके side पर और फिर इसी के साथ इसका ये जो mouth वाला portion है ये बना देंगे side पर बना देंगे थोड़ी सी ये mustaches यानि की मूझें जो इसकी होती है और इसकी जो deep निकली हुई होती है वो भी बना देनी है तो इस तरह से toothpick के साथ थोड़ी-थोड़ी सी ये markings बना ली है इसके बाद अब एक piping bag में मैंने यहाँ पर लिया है ये chocolate ganache ये chocolate ganache की जो recipe है इसका link नीचे description box में दिया है ganache को मैंने फ्रिज में रखके थोड़ी-देर के लिए set किया और अब ये spreading consistency में है और इसे एक piping bag में fill करके इसके आगे nozzle लगा ली है जिसमें इस तरह से ये pin point सा ganache निकल रहा है अगर आपके पास ये वाली nozzle नहीं है तो आप simple अपने बस piping bag को आगे से बस हलका सा cut कर लीजेगा इसी के साथ अब ये जो markings हमने बनाई है ना इसके उपर हम ये ganache की outlining करेंगे यानि की highlight कर देंगे इसको इस तरह से अचा कहीं पे भी अगर आपको लगे कि गलती से ganache इधर उधर गिर गया है तो कोई problem नहीं है हलका हलका सा आप toothpick के साथ या हाथों से इसे हटा दीजे बहुत इजीली हट जाएगा ये आप देखरों कि nose वाले portion में मुझसे भी गलती से अंदर की तरह गिर किया है मैं बात में कोशिश करूँगी इसे cover करने की तो इस तरह से पहले ganache के साथ हमने ये सारी outline बना लेनी है तो बिल्कुल जैसे किसी picture को बनाने के लिए जब हम painting करते हैं paper पर को drawing बनाते हैं तो सबसे पहले outlining बनाते हैं तो उसी तरह से हमने outlining कर ली है इस dorymon की इसके बाद अब इसके center में हमें colors fill करने हैं जिसके लिए सबसे पहले ये जो gel हमने बना कर रखी थी अब ये ठंडी होकर थोड़ी थिक हो गई है तो इस gel को अब एक flowing consistency में लाने के लिए हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी आइड कर लेंगे अगर आप market की gel भी ले रहे हो तब भी आप पोस में ये ही procedure करना है वो थोड़ी से थिक होती है तो फलका पानी आइड करें तांकि वो flowing consistency में आ जाए इसके बाद जो color चाहो आप इसमें वो fill कर सकते हो तो डॉरे मॉन के colors के according मैं सबसे पहले इसमें थोड़ा सा red gel food color आइड कर रहे हो आप liquid food color भी आइड कर सकते हो तो हमारी ये red gel त्यार हो गई है जिसे अब हम fill करेंगे इसके nose वाले portion में और इसका ये जो collar वाला portion है इसमें डाल देंगे ये red gel तो toothpick के साथ या फिर चमच के साथ ना हलका हलका सा इस तना से इसे spread कर देंगे और ये जो tongue वाला portion है इसे भी मैं red color से ही भर रहे हूँ और इसके बाद इसी तना से मैंने थोड़ी सी gel में yellow food color mix किया तो ये जो घंटी वाला center का portion है इसमें हम ये yellow gel डाल देंगे और इसके बाद अब इसके बागी का जो portion है ना वो हम cream से cover करेंगे आप चाहो तो इसे भी gel से cover कर सकते हो बट मैं इसे cream से cover कर रहे हूँ तो सबसे पहले अंदर का जो इसका face वाला portion है उसमें हम white cream फिल करेंगे और इसके लिए मैंने एक piping bag में नूर 5 number nozzle लगाई है पहले मैंने actually कोई गलती से दूसरी वाली nozzle लगा दी थी बट उसके साथ मुझे ये अच्छा नहीं लग रहा था बन भी नहीं रहा था तो मैंने दूसरी वाली nozzle चेंज की और फिर इसके साथ ना बस छोटे-छोटे से stars बना लेने है और पूरे इसके face को अंदर की side से fill कर देना है white cream के साथ तो आप देखें कि जो पहले side पर मैंने थोटी-छोटी से cream लगा दी थी उसे मैंने पहले हटाया और फिर नहीं nozzle में cream फिल करके फिर इसके साथ बनाना शुरू किया और अब ये easily बन रहा था अचा इस तरह से अगर आपके पास ये छोटी वाली star nozzle नहीं है न तो आप इसकी जगा अपने piping bag को आगे से बस थोड़ा सा cut लगा लीजेगा और चोटे चोटे राउंड राउंड से drops डालिएगा तब भी पैटन बन जाएगा तो अंदर के पूरे face को हमें white cream से cover कर लेना है और ये easily cover हो जाए तो मैं पहले क्या कर रही थी न कि पहले जो side की boundary है यहाँ पे जैसे जैसे हमने ये black color का ये जो markings बनाई है पहले इसके side पे मैंने सारी जगा पे cream लगा ली और फिर अंदर का जो portion बच किया था उसे मैंने fill कर दिया white cream से तो ऐसे मुझे बहुत easy लगा इसको बनाना आप जैसे comfortable हो वैसे fill कर सकते हो तो इस सेना से पूरी white cream को अंदर fill करने के बाद अब बाहर के portion में हमें लगानी है blue cream जिसके लिए बची हुई cream में मैंने थोड़ा blue color अड़ किया और फिर हमारी blue cream त्यार हो गई इसे piping bag में fill करके same nozzle लगाई इसके आगे और बाहर के portion को अब हम blue cream से fill कर देंगे अच्छा आज के इस cake को बनाने में ना बहुत जादा गडबर कर रही थी सबसे पहले तो मैंने गलती से nozzle ही गलत यूज कर ली और उसके बाद में जब मैं cream लगा रही थी ना तो white वाली cream को ना मैं गलती से जो आँखों के बाहर का portion है ना जहां पर मैंने अभी ये blue cream लगाई यहां पर भी मैंने गलती से white cream लगा दी तो आज पता नहीं क्यों मैं बहुत ही ज़ादा confused थी उसे बनाने के time पर क्या आपके साथ भी कभी ऐसा कुछ होता है अगर आपका कोई experience है तो share करिए का comment section में आपको कौन सा कार्टून और कार्टून करेक्टर आपका फेवरिट है बताईए वीडियो के नीचे comment section में तो बस इसी के साथ हमारा ये डॉरेमॉन केक त्यार हो गया है आप देखे हो कि कितना cute लग रहा है ये तो केक के साइट पर भी मैंने थोड़ी सी boundary बनाती है तो बस त्यार हो गया है मेरा ये डॉरेमॉन केक बहुत ही जादा अच्छा बना था ये देखने में और ये केक मैंने अपनी friend के बेटे के बर्दे पर बनाया था उसके बेटे को ना डॉरेमॉन कार्टून बहुत जादा पसंद है तो मैंने उसके लिए ये बनाया और उन सबको बहुत जादा पसंद आया तो आप भी ट्राइ करिए इस रेसिपी को बहुत ही जादा easy है बनाने में मज़ा आएगा आपको मेरे साथ अपना feedback शेयर करिएगा और ऐसे कौन से और कार्टून करेक्टर्स के उपर हम केक बनाए वो भी सेजेस्ट करिएगा और हाँ पिक्चर इन सारी रेसिपी की मेरे इंस्ट्राग्राम पर शेयर करिए और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजेगा और चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले